Hello friends, good morning. Friends, स्वागत है आपका पीकेएम स्पेशल क्लासेस में। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं 11 अक्टूबर का करंट अफेयर और साथ ही साथ स्टैटिक जीके का सेट नंबर एट भी पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की आज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किसने 120 भाषाओं में गाना गाकर गिनीज रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज किया है? तो यह ऐसा किसने किया है? सुचेता सतीश ने किया है। यानी सुचेता सतीश ने 120 भाषाओं में गाना गाकर गिनीज रिकॉर्ड जो है अपने नाम दर्ज किया है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में एएसआई द्वारा प्रतिष्ठित आर्यभट्ट पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो यह प्रदान किया गया जी सतीश रेड्डी को प्रदान किया गया है। यानी एएसआई का फुल फॉर्म जो होता है एरोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया होता है। तो जो एएसआई द्वारा जो होता है प्रतिष्ठित आर्यभट्ट पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? जी सतीश रेड्डी को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व प्रवासी दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व प्रवासी दिवस जो है हाल ही में 9 अक्टूबर को मनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में उड़ान योजना के तहत चिपी हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया है? तो उड़ान योजना के तहत चिपी हवाई अड्डे का उद्घाटन कहाँ किया गया है? महाराष्ट्र में किया गया है। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति कौन बने हैं? यानी दिल्ली विश्वविद्यालय का जो है कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? तो योगेश सिंह को नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि डब्ल्यू एच ओ ने किस देश के द्वारा निर्मित प्रथम मलेरिया वैक्सीन को स्वीकृति प्रदान की है? यानी यूनाइटेड किंगडम को प्रदान की है। यूनाइटेड किंगडम मीन्स ब्रिटेन को प्रदान की है। यानी डब्ल्यू एच ओ ने ब्रिटेन को, ब्रिटेन द्वारा निर्मित प्रथम मलेरिया वैक्सीन को स्वीकृति प्रदान की है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय वैज्ञानिक एवं तकनीकी संगोष्ठी कहाँ आयोजित की गई है? तो यह ओडिशा ओडिशा राज्य में की गई है। तो अखिल भारतीय वैज्ञानिक एवं तकनीकी संगोष्ठी जो है ओडिशा राज्य में आयोजित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विदेश मंत्री एस जयशंकर किस देश की चार दिवसीय यात्रा पर गए हैं? यह कजाकिस्तान और आर्मेनिया की यात्रा पर गए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर पेन डाउन कर लें क्योंकि ऐसे क्वेश्चन कई एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो विदेश मंत्री एस जयशंकर जो है किस देश की चार दिवसीय यात्रा पर गए हैं? तो यह दो दिवसीय दो देशों की यात्रा पर गए। कौन कौन से? कजाकिस्तान और आर्मेनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किस शहर में स्थित फ्लाइंग कार बनाने वाली कंपनी विनाटा एरोमोबिलिटी कंपनी भारत के लिए फ्लाइंग कार तैयार कर रही है? तो यह चेन्नई में तैयार कर रही है। यानी भारत के किस शहर में? भारत के चेन्नई में जो फ्लाइंग कार बनाने वाली कंपनी है कौन सी है? विनाटा एरोमोबिलिटी। वो भारत के लिए एक फ्लाइंग कार तैयार कर रही है। किस शहर में? चेन्नई में।
नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है करंट अफेयर का कि हाल ही में कौन सा राज्य दालचीनी की संगठित खेती करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो ऐसा करने वाला हिमाचल प्रदेश जो है भारत का पहला राज्य बन गया है। तो ये फ्रेंड्स था आज का करंट अफेयर यानी 11 अक्टूबर का। और इसके बाद चलते हैं हम लोग स्टैटिक जीके का सेट नंबर एट सॉल्व करेंगे, उसके बाद पुनः एक बार रिवाइज करेंगे करंट अफेयर का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का स्टैटिक जीके का सेट नंबर एट। आज का पहला क्वेश्चन है कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप स्थित हैं? तो यह 324 हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो वित्त मंत्रालय के वित्त सचिव के होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम कितनी अवधि हो सकती है? अधिकतम छह माह की अवधि हो सकती है संसद के दो सत्रों के बीच। अगला क्वेश्चन है कि अजंता और एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? अजंता और एलोरा की गुफाएं जो है औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाबलीपुरम का रथ मंदिर जो है किसने बनवाया था? महाबलीपुरम का रथ मंदिर जो है पल्लव के राजा नरसिंह वर्मन ने बनवाया था। अगला क्वेश्चन है जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है उत्तराखंड नैनीताल में स्थित है। अगला क्वेश्चन है गीत गोविंद के लेखक कौन है? तो गीत गोविंद के लेखक जयदेव हैं। अगला क्वेश्चन है खजुराहो के मंदिर किस वंश के शासकों ने बनवाए थे? खजुराहो के मंदिर जो है चंदेल शासकों ने बनवाए थे। अगला क्वेश्चन है कि घाना पक्षी विहार जो है कहाँ स्थित है? तो घाना पक्षी विहार जो है भरतपुर राजस्थान में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि दास कैपिटल किसकी रचना है? दास कैपिटल जो है कार्ल मार्क्स की रचना है। तो यह था फ्रेंड्स स्टैटिक जीके का सेट नंबर एट जिसको हमने सॉल्व किया। अब चलते हैं आज का जो करंट अफेयर है यानी 11 अक्टूबर का, उसको एक बार पुनः रिवाइज करते हैं। करंट अफेयर का रिवीजन का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किसने 120 भाषाओं में गाना गाकर गिनीज रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज किया है? तो सुचेता सतीश ने किया है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में एएसआई द्वारा प्रतिष्ठित आर्यभट्ट पुरस्कार जो है किसे दिया गया है? या सतीश रेड्डी को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व प्रवासी दिवस कब मनाया गया है? तो यह 9 अक्टूबर को मनाया गया है। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य में उड़ान योजना के तहत चीपी हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया है? तो यह महाराष्ट्र में किया गया है। रिवीजन का नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति की नियुक्ति किसे की गई है? यानी दिल्ली विश्वविद्यालय कुलपति कौन बना है? तो योगेश सिंह। अगला क्वेश्चन है कि डब्ल्यू एच ओ ने किस देश के द्वारा निर्मित प्रथम मलेरिया वैक्सीन को स्वीकृति प्रदान की है? तो यह यूके को प्रदान की है, यानी ब्रिटेन को। अगला क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय वैज्ञानिक एवं तकनीकी संगोष्ठी कहाँ आयोजित की गई है? तो यह ओडिशा ओडिशा राज्य में आयोजित की गई है। अगला क्वेश्चन है कि विदेश मंत्री एस जयशंकर किस देश की चार दिवसीय यात्रा पर गए हैं? तो यह दो दो देशों की यात्रा पर गए हैं। कौन कौन से? कजाकिस्तान और आर्मेनिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किस शहर में स्थित फ्लाइंग कार बनाने वाली कंपनी वियाटा एरोमोबिलिटी कंपनी भारत के लिए फ्लाइंग कार तैयार कर रही है? तो भारत के किस शहर में? भारत के चेन्नई में। करंट अफेयर के रिवीजन का आज का लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन सा राज्य दालचीनी की संगठित खेती शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो ऐसा करने वाला हिमाचल प्रदेश पहला राज्य बन गया है। तो फ्रेंड्स, यह था 11 अक्टूबर का करंट अफेयर और साथ ही साथ स्टैटिक जीके का सेट नंबर 11 था। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के पीडीएफ का लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यह वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स के साथ वीडियो मिलती हैं रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।